अब यहाँ पर कथा शुरू होती है परशुराम जी के प्राकट्य की। शुरू होती है ब्रह्मा जी से। ब्रह्मा जी के एक पुत्र थे भृगु, ये उनके मानस पुत्र हैं। और भृगु जी के पुत्र हुए च्यवन ऋषि। च्यवन जो है वो साक्षात ब्रह्मा के सदृश भूमि पर प्रकट हुए। उनके तपस्यापूर्ण चरित्र के कारण ही सुकन्या को पिता ने विशेष परिस्थिति में धर्म पत्नी के रूप में उन्हें दे दिया। उन्हीं च्यवन ऋषि महर्षि ने शतक्रतु इंद्र को जीतकर अश्विनी कुमारों के लिए यज्ञ भाग सोम का प्रावधान किया। च्यवन आप लोग को पता है ना, च्यवन आयुर्वेद उनसे ही आया, च्यवनप्राश। तो ये जो आयुर्वेद का जो डिपार्टमेंट है इन्होंने दिया हमारे लिए, देवताओं के लिए भी ये आयुर्वेद देते थे च्यवन ऋषि। तो च्यवन के च्यवन ऋषि का के पुत्र थे ऋचिक, ठीक। तो ब्रह्मा जी के पुत्र भृगु, भृगु के पुत्र च्यवन, च्यवन जी के पुत्र ऋचिक। ऋचिक ने पत्नी की सेवा से, ऋचिक की जो पत्नी थी गाधी नरेश की पुत्री, तो ऋचिक तो ब्राह्मण हुए लेकिन उनकी पत्नी क्षत्रिय। तो उसने आकर के बड़ी सेवा करी ऋचिक मुनि की। तो ऋचिक ने तो च्यवन के समान उनका जो पुत्र था वो ऋचिक था, और ऋचिक की जो पत्नी थी वो राजा गाधी की जो पुत्री थी वो उनकी पत्नी थी। तो पत्नी ने बड़ा, सत्यवती नाम था उनका, उन्होंने बड़ी उनकी सेवा करी तो ऋचिक बड़े प्रसन्न हो गए। बोले क्या चाहिए, बोलो क्या इच्छा है तुम्हारी? तो उन्होंने कहा मेरी दो इच्छा है। बोले क्या? बोले मुझे एक अच्छा पुत्र चाहिए और मुझे एक अच्छा भाई चाहिए। अपनी माँ के लिए भी मांगा, मुझे एक अच्छा पुत्र चाहिए, मुझे अपना एक भाई चाहिए। भाई आप लोग सोचेंगे ऐसे कैसे मांग सकती है, भाई पहले के ज़माने में ऐसे ही होता था, <laughs> बड़े यंग में ही बच्चे हो जाते थे, ठीक है ना। तो इसमें नॉर्मल नॉर्मल सी बात है ये। तो ऋचिक ने कहा ठीक है मैं ऐसा ही करता हूँ। उन्होंने एक जड़ी बूटी का कुछ बनाया, उन्होंने चरु बनाया। तो उस समर्थ, क्योंकि ये तो ब्राह्मण है लेकिन माँ और पिताजी तो क्षत्रिय हैं, तो क्षत्रिय के लिए क्षत्रिय गुण वाला बच्चा होना चाहिए और ब्राह्मण के लिए ब्राह्मण गुण वाला बच्चा होना चाहिए। तो इस प्रकार से ऋचिक ने दो चरु बनाए, कुछ जड़ी बूटियों का मिश्रण बनाया और कहा ये तुम्हारे लिए है, तुम ले लेना, जब तुमको बालक होगा तो ब्राह्मण गुण का होगा, और ये तुम्हारी माता के लिए है। अब माता के माता आई घर पर, माँ ने देखा अच्छा बेटी के पास दो चरु है, माँ का दिमाग थोड़ा ये हो गया, थोड़ी चालाकी आ गई। माँ ने कहा, उनको क्या लगा कि ऋचिक ने कुछ अच्छे गुण वाले चरु बनाए होंगे जो अपनी पत्नी को दिया होगा, मुझे पता नहीं शायद वो वाला चरु नहीं देंगे। तो माँ ने बड़े प्यार से माँ से बेटी से बात किया, बेटी तुझे तो लगता है बड़ा अच्छा वाला दे दिया होगा, या तू एक काम करना, तू अपना वाला चरु मुझे दे दे, मेरा वाला तू ले ले।
बेटी बेचारी भोली भाली बोली हाँ ले लो माँ, कोई तकलीफ नहीं है, चरू तो चरू ही है, ले लो। अब दोनों ने चरू को अदला बदली कर दिया। एक से ब्राह्मण गुण वाला बच्चा होने वाला था, एक से क्षत्रिय गुण वाला बच्चा होने वाला था, लेकिन दोनों ने चरू अदला बदला कर दिया। और जब ऋचिक आए, ऋचिक को यह पता चला। ऋचिक बोले ये क्या कर दिया, तुम्हारे को ब्राह्मण होने वाला था, अब तुमने क्षत्रिय का चरू खा लिया, अब जो बच्चा होगा उसके अंदर क्षत्रिय वाले गुण होंगे, और तुम्हारे जो जो माता है उनके अंदर वो भले क्षत्रिय कुल में पैदा हो लेकिन उसके अंदर ब्राह्मण वाले गुण वाले बच्चा पैदा होगा, ये तो उल्टा कर दिया तुमने। तो ये बड़ी दुखी हो गई, ऐसा क्यों, अब अब क्या होगा, मुझे बचा लो, मैं, मैं तो घबरा गई हूँ, तो आप कुछ भी करो बचा लो, आप मेरे पर कृपा करो, मेरी त्रुटि को क्षमा करो, मैं आप जैसे ब्राह्मण व अत्यंत शील संपन्न ब्राह्मण की अर्धांगिनी हूँ, तो आपने जैसा अभी बताया है वैसा पुत्र ना हो, ऐसी आप कृपा करें। यह सुन करके महाभाग फिर ऋषि बोले, हे शिवे, मंत्र से तैयार किया गया चरु अमोघ है, वह मिथ्या कैसे हो, वह कभी व्यर्थ नहीं होगा, फिर भी तुम्हारा पुत्र शांत हो ऐसा मैं अभी तुमको आशीर्वाद देता हूं, और आपकी मा, माता का पुत्र वैसा का वैसा ही हो। उनकी जो माता का जो पुत्र हुआ ना, वो हुए विश्वामित्र, राजा थे लेकिन तपस्वी निकले। ऋचिक और सत्यवती से जो पुत्र हुए वो हुए जमदग्नि। जमदग्नि आगे चल करके उनकी उनकी जो शादी हुई रेणुका से, और रेणुका और जमदग्नि के जो पुत्र हुए वो है परशुराम। परशुराम के बारे में तो आप सबको पता ही है, 21 बार क्षत्रियों का उन्होंने नाश किया था। उसकी कथा बहुत लंबी चौड़ी है, वो कथा में हम नहीं जाएंगे क्योंकि आप लोगों को पता ही है, ठीक है ना। पिताजी की आज्ञा, फिर वो कार्तवीर्य अर्जुन आया था, बहुत लंबी चौड़ी कथा वो इसमें नहीं है, तो इसलिए अभी हम उसको ये करते हैं। कार्तवीर्य अर्जुन आया, उसको उनके पिताजी का आ, वो गाय चाहिए थी, सुरभि गाय चाहिए थी, उन्होंने मना किया, तो फिर क्षत्रिय आकर के उनके ऊपर अटैक किए, तो इनको बचाने कर के लिए परशुराम जी फरसा उठाए, जाकर के सबको मार दिए। लेकिन ना, ये जब एक चरित्र जब मैं पहले पढ़ती थी तो मुझे लगता था इतना क्रोध, इनको हम कैसे भगवान का अंश कहते हैं। मैंने अपने महाराज जी को पूछा कि इतना क्रोध है इनके अंदर, तो तो क्यों मारा इतनी बार जाकर के, 21 बार मारने का क्या जरूरत था? तुम्हारे पिताजी के साथ जो प्रॉब्लम थी समझ गई मैं, 21 बार मारने की क्या जरूरत थी? तब मेरी त्रिपुरा रहस्य इतनी अच्छे से मुझे नहीं आती थी।
महाराज जी बोले, जो वेद के खिलाफ हैं, सबको नहीं मारा था। जब जब कोई वेद के खिलाफ होता, गाय के खिलाफ होता, ब्राह्मण के खिलाफ होता, जो क्षत्रिय वेद, ब्राह्मण, गाय के के अगेंस्ट होते, उनका वो नाश करते। उन्होंने पूरे क्षत्रिय क्लैन का नाश नहीं किया, 21 बार उनको किया, क्योंकि हर एक जगह में इन क्षत्रियों ने वेद का, ब्राह्मण का और गाय का तीनों के लिए अपराध किया था, तो उनको सजा देने के लिए किया। तो यहाँ पर उनके पिता के साथ, पिता को मार दिया उन्होंने, वो जो कार्तवीर्य अर्जुन ने बाद में बदला लेने के लिए उनके उनके बच्चों ने, तो फिर ये गए अटैक करने में। तो जब जब ऐसा हुआ है, धर्म का, धर्म को नाश करने के लिए जब क्षत्रियों के अंदर अभिमान आया और हम शस्त्र लेकर के हम मार देंगे किसी को, तब तब परशुराम जी ने फरसा उठाया और उनको सजा देने के लिए मारा है। तो ये उसकी कहानी जो मुझे मतलब बताया गया था, ये मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ, क्योंकि मेरे मन में ये हमेशा होता था, मुझे <laughs> कुछ कुछ चीज़ें से बड़ी नहीं, गले के नीचे उतरती नहीं थी। <laughs> तो ये जब मुझे बताया गया तो मैंने उसको मान लिया कि चलो ठीक है, दंड देने के लिए अगर नहीं देते तो ब्राह्मणों को ये लोग खत्म कर देते, तो शायद उसको रोकने के लिए इन्होंने इस प्रकार का जो है रोल निभाया। चलिए।